नमस्ता दोस्तों स्वागत आपका आपके प्रेंस और उप्षानल एक्जाम कुरो टिप्स अन्रिक्स में रेल्वे कुरोड़ी परिच्छा बायोलोजी का सेट नमबर 21 आज हम करने वाले डेली एक सेट आपको मिल लए है और टॉप के 30 प्रस्ट होंगे इसमें 30 प्रस्ट आ अगे बड़ रही है डेली डेली अगर जोड़ लो तो टोटल मिला के छे साड़े 600 कुश्चन्स आज को मिला के आप कर लोगे ठीक तो देखते रही है बने रही है हमारे साथ आपके जब तक एक्जाम नहीं हो जाते तब तक यह सीरीज कंटीनियो रही और भी बहुत अलग सकते हो जिसको जिसके बारे मैंने टेली ग्राम ग्रूप में बताया है अलग अलग वीडियो में बताता रहता हूं ठीक तो चलिया यह शुरू करते हैं यहोप आपने चनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा ठीक है और उन्तीस सारी से ध्यान नहीं पर कुश नहीं है बैच स्टार्ट हो जिनको आप जोइन कर सकते हो जिसमें से असे से लिए बैच आपको एक पुछ अक्सरा फीचर देखने को मिल जाता है जहां पर आप किसी भी सब्जेक्स रिलेट किसी भी कोश्चिन से रिलेट डाउट को क्लियर कर सकते हो इसके अलावा टेस देख सकते हो अवेलेबल है इसको भी दीजिए जब तक फ्री में है ठीक रेजेंड का फीचर मिल जाता है जहां पर आप लाइब कर लादस के दोरान टीचर से कोई भी डाउट क्लियर कर सकते हो इसके अलावा इससे से कॉमबैक जो होना है दो जन्वरी को इस बार का जो कॉमबैक होगा इस पेशल इसलिए होगा क्योंकि रीजिनिंग का मैरा आथनों का रीजिनिंग के कोउशन होगे और रीलवी की त्यारी करो तो रीजिनिंग आप भी पढ़ रहे हो तो इस टेस्स को जरू दीजिएगा लिंक डिस्क्रिप्सिन में मिल जाएगा आपको कॉमबैक पर जाना ह और इसको देना है ठीक है और तीस कोउशन के अंसर देना है चालीस मिनद में दो जनुरी कोगा बारा बजे और इसमें आप स्कॉलर्शिप जीच सकते हो ठीक है इसके लवा गुरो टेप स्कोर्ड यूजिए उसके रिए 10% डिस्कॉर्ड मिल जागा किसी भी कोर्सिस पर ठ है चरहे पहला कोश्ण आपके समने स्क्रीन पर है आस्ट्यो साइट पाय जाते हैं अस्थि में रख्त में तैकम इसका अध्यन करते हैं तो यनी की हड़ी का अध्यन करते हैं हड़ीलौ ये भी याद रखेगा विटामिन D की कमी से कोंसर हो तया होगा रिकेटिस होता है बच्चों में Osteoporosis होता है व्यस्कों में, ठिक, तो Osteocytes कहां पाय जाते हैं, यह हमारी अस्थी में पाय जाते हैं, Bones में पाय जाते हैं, option number A, right answer होगा, ठिक, Q2 की बात करें, फार्न किस वर्ग में आते हैं, फार्न किस वर्ग के अंतरकत आते हैं, तो फार्न की बात करें, यह आते हैं, टारीडो फाइटा के अंतरकत, option number D, टारीडो फाइटा के अंतरकत आते हैं, option number D, right answer होगा, तीन की बात करें, ब्रायो फाइट्स पादब जगत के क उभैचर कहलाते हैं चार की बात करें पादप कोसिका भित्ती किसकी बनी होती है प्लांट की जो कोसिका भित्ती होती हो किसकी बनी होती है तो ये बार कई बार मैंने बताया है तो ये बनी होती है कोसिका भित्ती जो होती है प्लांट की ये सेलुलोज की बनी होती है उप्सन आवरडवाला भाग होता इससे हमें मॉर्फिन प्राप्त होता option number D 6 की बात करें किस पेड़ की छाल का उपयोग मसाले के रूप में किया जाता है किस पेड़ की छाल का उपयोग मसालों के रूप में किया जाता है तो दाल चीनी निकी option number E दालचीनी का उपयोग ये पेड़ की छाल है इसका उपयोग मसालों के रुपे किया जाता ओप्सन नमबर E चेक साथ की बात करें मसूलों मेरक तस्राओ दातों का गिर्ना अस्थियों का भंगुरोना एवं घाओ भरने में देरी निम्लिकित में से किस विटामिन की कमी से होता है तो ये विटामिन C की कमी से होता ओप्सन नमबर E आठ की बात करें निम्लिकित विटामिनों में से कौन सा एक रक्त के असकंदन में कारी करता है तो विटामिन की का रसारिंग नाम होता है फिलोकिनोन और विटामिन C का आपका एसकॉर्बिक एसिड नौ की बात करें निम्लिकित विटामिनों में से कौन सा कथन सही नहीं है दूद में कोई भी विटामिन C नहीं होता ये कह सकते हो विटामिन B होता है ठीक है तो यही आपका गलत है और पढ़ लेते हैं विटामिन A रेटिनॉल के अभाव में ये सही बात है जोडों से पीला होना इसकरवी के लिए छड़ा सही बात है विटामिन B थायमिन के अभाव तो याद रखेगा आपका DPT diphtherium partucis tetanus इसका पूरा नाम होता है diphtherium partucis tetanus ठीक है तो एक प्रकार का सभी तो ठीका है DPT option number B रहड़ा है जिस संक्रमित मचल के काटने से malaria मानों में होता है या फैलता वह कौन सा है जिस संक्रमित मचल के काटने से malaria मानों में फैलता है वह कौन सा है तो याद रखेगा मादा एना फिलीज मचल option number C मादा एना फिलीज मचल option number C 12 की बात करे छोटी चेचक से बचाओ के लिए क्या प्रस्ताविट ठीका है छोटी चेचक के बचाओ के लिए MMR वैक्सिन को प्रस्ताविट किया जाता किसके रोग ठाम के लिए तो खसरी के रोग ठाम के लिए option number C खसरा 14 की बात करें कैंसर के उत्कों की जाद किस से की जाती है कैंसर के उत्कों की जाद किस से की जाती है तो याद रखेगा पस्चिमी ब्रॉट यहां पर क्या अंसर होगा HIV HIV के लिए नयदानिक परिश्रा होता है HIV का जो वाइरस है Human Immuno Deficiency Virus होता है AIDS बोलते हैं इसको Acquired Immuno Deficiency Syndrome जिसका पूरा नाम है 1 December याद रखेगा जिस दिन हम AIDS जिवस मनाते हैं सुला के बात करें सरीर में Calcium Arculate की बहुत ज्यादा मात्रा में किसका काल बनती है अगर जो सरीर में Calcium Arculate की बहुत ज्यादा मात्रा हो गई है तो इसके काल क्या बनती है इसके काल पथरी बनती है Option No.C 17 की बात करें सिरोसिस रोग सरीर के किस अंग को प्रभावित करता है इसका answer हो जाएगा जिगर को जिगर को प्रभावित करता option number B 18 की बाद करें hemofilia किसका एक उधार है hemofilia, तो hemofilia दान लगए इसकी प्रकार क्या नुवांसी करोगा option number B 19 की बाद करें 19 क्या रख्टालपता, किसकी इस्तिती किसकी वज़े से होती है रखतालपता यानि कि खुन की कमी रखतालपता इससे ती किसकी वज़े से होती है तो याद रखेगा यह RBC की कमी option number B-right answer रखेगा RBC का जीवन काल आपको पता होना चाहिए 120 दिन होता है RBC में हीमोग्लोबीन पाया जाता है RBC में मैंग्लोबीन पाया जाता है हीमोग्लोबीन में हीम नामक रंजाक होता है जिसके काल मनस्के खुन करेंग लाल होता है यह भी याद रखेगा बेस के बात करें भोजन का विसाथता होना या बाटुलिज्म किस इस्पिसीज के संदूसर से होता है भोजन का विसाथता होना या बाटुलिज्म किस इस्पिसीज के संदूसर से होता है तो इसका अंसर क्या होगा यह होता है आपका बताइए किस इस्पिसीज के संक्रमन से होता है कॉलस्टूडियम के ओप्सन नमबर C कुलस्टूडियम के option number C दंत च्छाय का कारण क्या होगा दंत च्छाय का कारण क्या होगा तो याद लखेगा बैक्टेरिया संक्रमण की कारण हमें दंत च्छाय होता option number C right answer होगा 22 की बात करें टाइफाइड तथा कारणा किसके विशिष्ट उदारण है संक्रामक रोगों के वायू जन्न रोगों के जल जन्न रोगों के या फिर उप्युक्त में से कोई ने तो टाइफाइड हो या काला दुनों आपके जल जन्न रोगों के example है option number C right answer होगा 23 की बात करें पौधों की विमारी citrus कहकर किसके कारण होती है तो अधों की विमारी citrus कहकर किसके कारण होती है तो ये होती है वायरस के कारण option number A 24 की बात करें धान का खैरा रोग किस तत्व की कमी की कारण होता है धान का खैरा रोग किस तत्व की कमी की कारण होता है तो जश्टा यानि की option number B 25 की बात करें पादप रोगु का सबसे उत्तरकाई कारक कौन सा है फंफुदी यानिके option number A 26 की बात करें मुवफली में होने वाला टिकका रोक के लिए उत्तरदाई कावक कौन सा है तो याद खिसा का सर्कु इसपेरा ये टिकका रोक का प्रमुक कारणा है option number A 27 की बात करें आलू में black heart का कारक कौन है आलू में black heart का कारक कौन है इस का answer क्या होगा तो याद आखिए का oxygen की कमी से आलू में black heart नामक रोग होता है option number C 28 की बात करें चाये में लाल रस्ट रोग किसके कारक होता है चाये में लाल रस्ट रोग किसके काड़ होता इस कांसर क्या हो जाएगा oxygen की कमी के काड़ लाल रष्ट रोग की बात हो रहे न तो ये हरे सहवाल के काड़ होता option number D हरे सहवाल के काड़ ठिक हरे सहवाल के काड़ चाय में लाल रष्ट रोग होता है 29 की बात करें red dot बिमारी किस की फसल है किस फसल की है red dot बिमारी तो red dot बिमारी गन्ने में होती है option number A गन्ना एक उश्रो कड़िवंदी पौधा ये भी याद रखिएगा तेस की बात करें पौधो में प्रकास संसेलिसर किरिया किस रंग में सबसे देख होती है तो लाल रंग में सरवादिक होती है option number C तो दोस्तों ये थी आज की science की class biology की class के 30 कोर्शन आई हूप आपको class अच्छी लगी रहे हूँ तो class को like करना important PDF भी अप ले सकते हो telegram group जोरु जोई करना क्योंकि updates notification नहीं जाते है तो telegram group में हमारे दोर लिंक send कर दिया तरह वहाँ से भी देख सकते हूँ और चलिए मिलते हैं स्क्रास में बबाई जय ही जय भाल